गुड मॉनिंग, गुड आटरनून, गुड इवनिंग फ्रेंड्स मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल English with Rohit इस चैनल पर हम आपके लिए लाते हैं मोटिवेशनल, एजुकेशनल and English learning वीडियो अगर आप इस चैनल पर बिल्कुल नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ये बताना बिल्कुल न भूलें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी तो आईए शुरुआत करते हैं स्वागत है आपका आपके इस चैनल में जिसका नाम है English with Rohit आज का हमारा टॉपिक है Passive Voice Friends, Passive Voice शुरू करने से पहले मैं चाहता हूँ कि आप इस वाइड बोर्ड का एक बार पॉस करके स्क्रीनशोट ले लें ताकि आपको इसके पॉइंट्स याद रखने में दिक्कत ना हो तो मैं एक मिन देता हूँ आपको कुछ सेकिंड देता हूँ आप इसका पॉस करके एक स्क्रीनशोट ले ले ओके फ्रेंट्स तो शुरू करते हैं Passive Voice देखिए Passive Voice को समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि तो हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं पहला पॉइंट्स है काम किसी के द्वारा किया जाता है जब भी हिंदी में आपके सामने Passive Voice का सेंटेंस आएगा तो उसमें जो काम हो रहा होगा उसको करने वाला कोई नो कोई उसके साथ एक द्वारा शब्द दिखाए देगा इसलिए यहाँ पर लिखाए कि किसी काम किसी के द्वारा किया जाता है जैसे कि For Example हम Example में पढ़ लेते हैं पत्र मेरे द्वारा लिखा जाता है तो यहाँ पर देखिए मेरे द्वारा एक शब्द आया हुआ है जो ये प्रूफ करता है कि काम किसी के द्वारा किया जाता है आईए देखते हैं दूसरा point passive voice में main verb के बाद जाना शब्द लगा होता है 90% इस point का मतलब है कि जब भी आप हिंदी में passive voice का sentence देखेंगे तो उसमें जो आपकी main verb होगी यहाँ पर जैसे की देखिए आप main verb है लिखना उसके बाद जाना शब्द का कोई न कोई रूप जैसे की जाता है गया जाएगा जा रहा है आदी ऐसे शब्द आपको दिखाई देंगे तो यह बाद भी यहाँ पर प्रूफ हो जाती है कि main verb के बाद जाता है शब्द दिखाई देता है या जाएगा या गया वो इट डिपेंड्स उन दे टेंस कि किस टेंस में बात करे हैं प्रेजिन में, पास्ट में, फ्यूचर में, कंटिन्यूस में ठीक है थर्ड पॉइंट कभी-कभी काम करने वाला नहीं होता जब आप पैसे वोइस का सेंटेंस हिंदी में देखेंगे उसको ट्रांसलेट करने के लिए तो आपको पता चलेगा कि कभी-कभी सेंटेंस में काम करने वाला नहीं होता आए इस सेंटेंस को देखते हैं पढ़ने का काम हो रहा है, वर्क के बाद जाना भी आ रहा है, किताब भी है, लेकिन पढ़ने वाले का आता पता नहीं है, यानि कि sentence में काम करने वाला नहीं दिखाई दे रहा, चाहें तो हम ऐसा sentence भी देख सकते हैं, ऐसा लगा हो सकते हैं कि, अगर इस sentence का हम passive voice बनाएंगे तो यह बनेगा मेरे द्वारा किताब पढ़ी जाती है लेकिन अगर हम इसमें से मेरे द्वारा को हटा भी दें तो भी यह sentence passive voice में ही count होता है ठीक है नमबर four point passive voice में द्वारा शब्द या तो लगा होता है या छुपा होता है यह बात हम अलड़ी कर चुके हैं देखिए इस sentence में passive voice में मेरे द्वारा यानि कि द्वारा शब्द लगा हुआ है और इस sentence में किताब पढ़ी जाती है द्वारा शब्द छुपा हुआ है तो जो आपके सामने passive voice के sentence हिंदी में आएंगे तो आप ध्यान रखना उसमें कि द्वारा शब्द लगा भी हो सकता है और चुपा भी हो सकता है यानि कि काम करने वाला चुपा हो सकता है आगे लिखा है लेकिन बस द्वारा, कार द्वारा, जहाज द्वारा तो दोस्तों सब्सक्राइब करें शेयर करें इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस वीडियो से फाइदा उठा सकें और नीचे कमेंट करके हमें जुरूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी ताकि हम और मैनत करें और बेटर वीडियो आपके लिए लाते रहें तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं एक नई वीडियो में नई एनरजी और नई जोस के साथ थैंक्स फर वाचिंग बाबाई